नमस्कार आप सभी को। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Q Pod 50 M G dry syrup के बारे में। आज हम जानेंगे कि ये सिरप कौन सी समस्या को ठीक करने के लिए यूज़ किया जाता है, इसको लेने के बाद कौन-कौन से फ़ायदे हो सकते हैं, इसको लेने के बाद कौन-कौन से साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं और इसका डोज कब और कितनी मात्रा में लेना चाहिए। तो इस दवाई में कितना है दम, क्या है कम, सब बताएंगे हम। आइए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं इस सिरप में यूज़ होने वाले साल्ट कंपोजिशन के बारे में। तो इस सिरप के अंदर Cefpodoxime Proxetil 50 mg की मात्रा में पाया जाता है और इसको क्यूरेटोन बायोटेक द्वारा बनाया जाता है, जो कि अपने आप में एक बहुत ही अच्छा ब्रांड है। बात करते हैं इसके यूजेस की, तो Q Pod 50 M G dry syrup is a antibiotic medicine. ये एक एंटीबायोटिक medicine है। It is commonly given to children, यानी कि मोस्टली ये बच्चों को दिया जाता है for the treatment of wide range of bacterial infection. बहुत ज़्यादा बच्चों के अंदर बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है तो उसको ठीक करने के लिए इसको यूज़ किया जाता है। जैसे आँखों का इन्फेक्शन हो जाए, आ, कान का इन्फेक्शन हो जाए, नाक का इन्फेक्शन हो जाए, फेफड़ों का इन्फेक्शन हो जाए, गले का इन्फेक्शन हो जाए, या स्किन का इन्फेक्शन हो जाए, या कोई पेट में इन्फेक्शन हो जाता है, या आपको कोई मूत्र मार्ग में इन्फेक्शन हो जाता है, या बच्चे को निमोनिया हो जाता है, बुखार हो जाता है, बुखार नहीं टूटता है, ऐसी समस्या अगर बच्चों को हो जाती है तो ये उन समस्याओं को ठीक करने के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव ये सिरप है, ये दिया जाता है। इसको बता दें कि बच्चे को हमेशा खाने के कुछ ना कुछ खिला देने के एक डेढ़ घंटे बाद ये बच्चे को दें, ताकि आपके बच्चे के पेट में कोई परेशानी ना हो इस सिरप को लेने के बाद में। और आपको बता दें कि इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं। तो ट्रीटमेंट ऑफ बैक्टीरियल इन्फेक्शन के लिए इसको यूज़ किया जाता है। मैंने बता दिया किन किन समस्याओं में इस सिरप का यूज़ किया जाता है, किन समस्याओं को ठीक करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। अब बात कर लेते हैं बाकी। देखो बच्चों में बहुत सारे रोग होते हैं, मेनिनजाइटिस भी हो जाता है और बहुत सारे रोग, त्वचा का रोग भी हो जाता है, कई बार हृदय की समस्या के लिए भी इसका यूज़ किया जाता है। तो बहुत सारे बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। बात कर लेते हैं इसको लेने के बाद कौन-कौन से साइड इफ़ेक्ट बच्चे में देखने को मिल सकते हैं। तो इसको देने के बाद बच्चे के बहुत ज़्यादा पेट में दर्द होने लगे, बहुत ज़्यादा स्किन में रैशेज़ होने लगे, लाल लाल चकत्ते होने लगे, देख देखने को मिलते हैं आपको, बहुत ज़्यादा उल्टी का मन होने लगे बच्चे का, या बहुत ज़्यादा दस्त हो जाए, तो आप तुरंत समझ जाएं कि ये दवाई आपके बच्चे को सूट नहीं कर रही है और अपने उन डॉक्टर से संपर्क करें जिन्होंने आपको ये दवाई दी है आपके बच्चे को। तो हो सकता है वो डॉक्टर जब आपके साइड इफ़ेक्ट के बारे में सुनेंगे तो इस दवाई की जगह कोई दूसरी दवाई आपके बच्चे को चेंज करके दे देंगे जो आपके बच्चे को सूट करेगी। बात करें डोज़ की, तो डोज़ इसके कितनी मात्रा में देने हैं, कैसे देने हैं, किस, किस समय देने हैं, वो निर्धारित करेगा आपका डॉक्टर। तो डॉक्टर जैसे बताएं उसी प्रकार से अपने बच्चे को ये यूज़ कराना है। इसका डोज़ वैसे ही देना है जैसे आपके डॉक्टर बताएं। अपनी मन मर्जी से इसको ना तो परचेज़ करके इस्तेमाल करें, ना अपनी मन मन मर्जी से कम या ज़्यादा मात्रा में बच्चे को पिलाएं, वरना आपके बच्चे को फ़ायदे की जगह नुकसान हो सकता है। हमारे द्वारा दी गई जानकारी इस दवाई के बारे में आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को शेयर कर दें ताकि और लोगों को भी इस दवाई के बारे में पूरी और सही जानकारी मिल सके। आपको बता दें, हम अपने चैनल पर सभी प्रकार की दवाइयों की पूरी और सही जानकारी बिल्कुल फ्री में हिंदी में आपके लिए लेकर आते रहते हैं। आप भी चाहते हैं सभी प्रकार की दवाइयों की जानकारी पाना तो यार हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना। आपको बता दें, इस दवाई की जानकारी देने के लिए हमने किसी कंपनी या ब्रांड से कोई प्रमोशन चार्ज या पैसा नहीं लिया है। हमने बिल्कुल फ्री में आपको हिंदी में इस दवाई की जानकारी दी है। आपसे बहुत ही जल्दी मुलाकात होगी एक और नई दवाई की नई जानकारी के साथ। Thank you so much.